गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं dr v k mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. क्या यह संभव है कि आप दुबले पतले हैं, आप ओवरवेट नहीं हैं, आपको obesity नहीं है, फिर भी आपको fatty liver डेवलप हो गया? क्या fatty liver दुबले पतले लोगों को भी हो सकता है? ये मिलियन डॉलर क्वेश्चन है। कई बार ऐसा होता है कि आपका नॉर्मल वेट है या आपका अंडरवेट है, आप डॉक्टर को दिखाने जाते हैं, डॉक्टर बोलते हैं कि आपको तो fatty liver की प्रॉब्लम है, तो ये बड़ा आश्चर्य आपको लगता है कि मेरा तो वेट इतना नीचे है तो फिर fatty liver कैसे हुआ? ये बात बिल्कुल सही है कि जो fatty liver जहां तक है ये हमारे लीवर के अंदर एक्सेस फैट बिल्ड हो जाने के कारण होता है। हमारी जो लीवर की कोशिकाएं हैं उनमें ज्यादा फैट डिपॉजिट हो जाता है तो fatty liver डेवलप हो जाता है। इसके बहुत सारे कारण हैं। अगर आप रोग, रोज अल्कोहल लेते हैं, आप रेगुलर अल्कोहल लेते हैं, ज्यादा अमाउंट में अल्कोहल लेते हैं तो आपको fatty liver होगा। आपको डायबिटीज है, लंबे समय से है, अनकंट्रोल्ड है तो fatty liver होगा। आपको डिसलाइपिडीमिया है, आपका कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में नहीं है, आपके ट्राइग्लिसराइड कंट्रोल में नहीं है, आपकी फिजिकल एक्टिविटी कम है, आपको fatty liver होगा। आपका वेट बहुत ज्यादा है, बीएमआई आपकी बहुत ज्यादा है, तोंद निकली हुई है, सेंट्रल obesity है, आपकी फिजिकल एक्टिविटी नहीं है, ये सभी फैक्टर्स वैसे हैं जो आपको fatty liver लेके चलते हैं। तो ये तो यहां तो समझ में आता है कि आपको fatty liver होने की संभावना है। अगर हम साइंटिफिकली देखें तो साइंस ऐसा मानती है कि जो obesity है या मोटापा है, ये सबसे बड़ा रीजन है fatty liver के लिए। जो स्टडी है which was published in Indian Journal of Community Medicine, इसने ये आई मीन पब्लिश किया कि अगर हम जो दुनिया की पॉपुलेशन को देखें तो ऑलमोस्ट 25% या उससे ज्यादा जो पॉपुलेशन है वो NAFLD या fatty liver से सफर करती है। इसका मतलब पूरी दुनिया की 25% जो पॉपुलेशन है उसको fatty liver की प्रॉब्लम है। और इस 25% पॉपुलेशन को अगर हम ध्यान से देखें तो 9 से 32% तो सिर्फ इंडिया में है। इसका मतलब यह है कि इंडिया में जो fatty liver का incidence is quite significant and ये और भी ज्यादा हो जाता है अगर हम डायबिटिक्स में या obesity में देखें तो ये और भी ज्यादा हो जाता है। लेकिन जो fatty liver है वो क्या दुबले पतले लोगों को हो सकता है? क्या लीन जो इंडिविजुअल्स है उनको अफेक्ट कर सकता है? एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी, this was in JHEP जो जर्नल है इसमें पब्लिश हुई थी। ये बात सही है कि over a period of time जो fatty liver है वो नॉर्मल वेट जो इंडिविजुअल्स हैं, पर्टिकुलरली द एशियन पॉपुलेशन, इनको अफेक्ट कर रहा है। इसका मतलब इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका, ये जो एशियन पॉपुलेशन है इसमें दुबले पतले लोग हैं, इनको भी fatty liver होने की जो संभावना है वास्तव में ज्यादा हो रही है। ये इसलिए कि अगर थोड़ा सा भी इनको वेट गेन होता है fatty liver की संभावना, इनकी डाइट थोड़ी सी चेंज होती है fatty liver की संभावना, इनके जेनेटिक्स जो होते हैं वो कंट्रीब्यूट करते हैं कि जो दुबले पतले आप हैं फिर भी आपको fatty liver होने की जो संभावना है वो बढ़ जाती है। ऐसा क्यों? इसलिए कि अगर आप दुबले पतले हैं लेकिन आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस डेवलप हो गया तो fatty liver डेवलप हो जाएगा। अगर आप दुबले हैं लेकिन आपकी शुगर ऊपर है तो आपको fatty liver डेवलप हो जाएगा। अगर आपकी डाइट प्रॉपर नहीं है, आप दुबले पतले हैं तो भी fatty liver होने की संभावना है। आपकी जेनेटिक्स ऐसी हैं कि आपके पेरेंट्स को, आपके ब्रदर सिस्टर, अगर इनको अब वो दुबले पतले थे लेकिन fatty liver की प्रॉब्लम थी तो यू आर द वन जो fatty liver की संभावना बढ़ जाएगी। नाउ पहले आपका वजन ज्यादा था, आपने रैपिड वेट लॉस किया, आपने क्रैश डाइटिंग की, आपका वजन नीचे आ गया, आपको fatty liver डेवलप हो जाएगा। <coughs> There are certain medicines जो आप यूज करते हैं फॉर सम प्रॉब्लम। मान लीजिए आप ज्वाइंट पेन, अस्थमा, इसके लिए स्टेरॉइड लेते हैं, उससे आपको fatty liver होने की संभावना बढ़ेगी। अब अगर आपकी जो इंटेस्टीन है उसके जो गट की हेल्थ है या जो गट के बैक्टीरिया हैं वो अप टू द मार्क नहीं है तो fatty liver की जो संभावना है वो बढ़ेगी। नो, अगर fatty liver है तो आपको सिम्टम्स क्या आएंगे? वैसे सिम्टम्स तो मोस्टली नॉन स्पेसिफिक होते हैं, लेकिन there are certain symptoms and observations जो आपकी नजर में होने चाहिए। नंबर वन, अगर आपको अनएक्सप्लेन्ड फटीग एंड वीकनेस लगती है तो ध्यान से देखिए कहीं आपको fatty liver तो नहीं है। आपके दाईं तरफ इस तरफ पसली के नीचे अगर आपको अनकंफर्टेबल लगता है, डिस्कंफर्ट लगता है या हल्का सा पेन लगता है, ध्यान से देखिए कहीं लिवर आपका स्ट्रेच तो नहीं हो रहा है। आपने कभी ब्लड टेस्ट कराए तो इंसिडेंटली ऐसा तो नहीं हुआ कि आपका एसजीपीटी, एसजीओटी या जो लिवर के एंजाइम्स वो बढ़े हुए आ रहे हैं, आपको सतर्क होने की जरूरत है। आपको डॉक्टर देखते हैं तो ये तो नहीं बोलते हैं कि आपकी लीवर की साइज बढ़ी हुई है, या अल्ट्रासाउंड आपने किसी भी प्रॉब्लम के लिए कराया तो उसमें आया कि आपका लीवर बढ़ा हुआ है प्लस इसमें फैट दिखाई दे रहा है, तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की जरूरत है। Now over a period of time अगर आपने ध्यान नहीं दिया और लीवर ज्यादा डैमेज हो गया तो फिर बहुत सारे दूसरे सिम्टम्स भी आ सकते हैं। इन द सेंस जॉन्डिस आ सकती है, पेट में पानी आ सकता है अगर आपका लीवर परमानेंटली डैमेज होने के प्रोसेस में है तो। But non specific symptoms are equally important. तो अगर कहीं से भी नॉन स्पेसिफिक सिम्टम है या आपके अल्ट्रासाउंड या ब्लड टेस्ट में कोई एबनॉर्मलिटी है तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने, करने की जरूरत है। बट ओवरऑल अगर आप जो है ना नॉर्मल वेट हैं, आप अपने जो लीवर को हेल्दी रखना चाहते हैं तो देयर आर सर्टेन टिप्स जो आपको फॉलो करने की जरूरत है। इन द सेंस कि अगर आपकी जो डाइट है वो बैलेंस्ड है, आपकी फिजिकल एक्टिविटी प्रॉपर है और आपने जो मोटापा है उसको रोक के रखा हुआ है, तो पॉसिबिलिटी इस चीज की है कि आपका लीवर हेल्दी होगा, fatty liver डेवलप नहीं होगा। इसके लिए करना आपको यह पड़ेगा कि अपनी जो डाइट है उसमें वैरायटी ऑफ फ्रूट्स इंक्लूड करने पड़ेंगे, Variety of whole grains include करने पड़ेंगे, आपको लीन प्रोटीन आई मीन इंक्लूड करना पड़ेगा, आपको saturated fat, sugars, simple sugars in particularly और प्रोसेस्ड फूड जिसमें ट्रांस फैट होते हैं, इनको बिल्कुल अवॉइड करना पड़ेगा। यानी फ्रूट बढ़ाइए, होल ग्रेन्स बढ़ाइए, लीन प्रोटीन बढ़ाइए, वेजिटेबल बढ़ाइए और saturated fat, simple sugars and process जो फूड है उनको अलग करिए। जो अल्कोहल का कंजम्पशन है या तो आई मीन मत करिए, बंद रखिए, या मॉडरेट इन द सेंस कि अगर आप मेल हैं तो टू ड्रिंक्स अ डे और आप फीमेल्स हैं तो वन ड्रिंक अ डे। ये रिकमेंडेशन हैं, इससे ज्यादा कंज्यूम करने की जरूरत नहीं है। On an average twenty to thirty minutes regular exercise आप करेंगे तो आपका जो लीवर है वो हेल्दी रहेगा। लेकिन अगर आपको अंडरलाइंग डायबिटीज है, आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, आपका ब्लड प्रेशर ऊपर रहता है, आप दुबले पतले हैं, इसके बावजूद भी इनको एडिक्वेटली कंट्रोल करने की जरूरत है, नहीं तो fatty liver डेवलप होगा। नाउ कुछ टॉक्सिन्स होते हैं जो आपके लीवर को नुकसान कर सकते हैं, उनसे बचें। जो हाइड्रेशन है उसको ठीक रखें, वैक्सीन्स जितने भी जो डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं उन्हें लगाएं और हाइड्रेशन के लिए पानी ठीक मात्रा में पिएं। और safe behaviour is equally important because बहुत सारे जो वायरसेस हैं वो थ्रू ब्लड फैलते हैं, इंजेक्शन से, नीडल से, अनसेफ सेक्स से फैलते हैं, चाहे वो हेपेटाइटिस बी हो चाहे हेपेटाइटिस सी हो, इनसे आपको बचने की जरूरत है। अगर ऐसा कुछ खतरा है तो एक रेगुलर चेक कराते रहें कि कहीं कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं है जिससे लिवर आपका डैमेज हो जाए। तो in the bottom line friends, अगर हम ध्यान से देखें कि जो fatty liver है बहुत सारे रिस्क लेके चलता है, कभी-कभी ये लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है। जो obesity या मोटापा है वो मेजर रिस्क फैक्टर है fatty liver के लिए, बात सही है। लेकिन जो नॉर्मल वेट के इंडिविजुअल हैं उनको भी खुली आंख से देखने की जरूरत है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि अगर आप दुबले पतले हैं, नॉर्मल वेट है तो आपको fatty liver नहीं हो सकता। Insulin resistance, high blood sugar, unhealthy lifestyle, ये तीन चीजें ऐसी हैं कि आप बिल्कुल नॉर्मल वेट हैं उसके बावजूद भी fatty liver डेवलप हो सकता है। तो दुबले पतले या नॉर्मल वेट इंडिविजुअल्स में इनमें भी fatty liver की संभावना होती है क्या, इसको समझने में यह वीडियो हेल्प करता है, जरूर शेयर करें। मैं dr v k mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.